नमस्कार, सोशल संवाद दुर्गा पूजा स्पेशल में आपका स्वागत है। और सबसे पहले हमने शुरुआत हर साल की भांति इस बार आदित्यपुर प्रवीण सिंह संस्थान के द्वारा, जो पूर्व में आप जयराम स्पोर्टिंग्स क्लब के द्वारा ये कराया जाता था और ये सबसे ज़्यादा कुल्हान के अंदर फेमस पूजा पंडाल हर बार अपने पंडाल के लिए एक तरीके से चर्चा का विषय रहता है। और इस बार भी चर्चा का विषय है, क्या कुछ खास है और किस समय इसका उद्घाटन हो रहा है, इस बार का थीम क्या है, इन तमाम चीज़ों से पर हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ यहाँ के जो संरक्षक हैं, संस्थापक हैं, अरविंद सिंह जी हैं, उनसे हम बात सिंह करेंगे। तो सबसे पहले सर कि इस बार का जो आपने पंडाल इतना देखने में तो काफ़ी भव्य है, क्या थीम रहा है? इसलिए कि हर बार पिछले बार आपने जैसे साउथ इंडिया के मंदिरों को आपने हूबहू उतार दिया था, इस बार का क्या है?
पहले तो ये म्यांमार की टेंपल है जहाँ पे गौतम बुद्ध साधना किए थे, महात्मा गौतम बुद्ध। तो ये पूरे दुनिया में इस मंदिर का अपना ही महत्व है और बौद्ध धर्मावली के लोग जो हैं का आस्था का एक बहुत बड़ा केंद्र है। तो उसी को इस बार हम लोगों ने थीम में लिया है और इनकी जो कॉन्सेप्ट है, जो आपका अमृतवाणी है, उसमें एक चीज़ जो सबसे बड़ी चीज़ है, विश्व शांति और विश्व बंधुत्व। ये जो इनका कॉन्सेप्ट है, जो आज के सामाजिक समरसता हम्म,
बौद्ध धर्म की आप कंसेप्ट की बात कर रहे हैं। हम्म।
सामाजिक समरसता, अपनी संस्कृति और इसके लिए सारी चीज़ें की बहुत ज़रूरत थी, तो उसी थीम को लेकर के हम लोगों ने इस बार इस टेंपल का निर्माण किया।
इस बार मतलब विश्व शांति और आपसी भाई जो रहे उसके लिए चारा रहे, उसको लेकर बौद्ध धर्म का जो एक सबसे बड़ा दुनिया में 104 फीट के आसपास में है, उसको आपने उतारने का कोशिश किया है। ये जो थीम सिलेक्शन रहता है, कितने महीने पहले आप लोग शुरू करते हैं और ये पंडाल का निर्माण कब शुरू हुआ और किस प्रोसेस से, इसलिए कि हर बार थीम को लेकर काफ़ी आप उस पर ध्यान देते हैं कि जो कुछ भी हो वो एक थीम के साथ हो और कहीं दुनिया में हो, आप काल्पनिक नहीं बल्कि हकीकत को यहाँ पर उतारने की कोशिश करें।
अब ये तो माँ का भी एक आशीर्वाद है कि हम लोग चाहते हैं कुछ कुछ हो जाता है तो उस ढंग का एक वातावरण बन जाता है। इसमें माँ की भूमिका, माँ का आशीर्वाद या उनकी ये तो आ जाती है मन में। तो हम लोग ऐसा कुछ नहीं था, सिलेक्शन किए थे। बातों के क्रम में जब ये हुआ कि ये टेंपल अच्छा दिख रहा या आकर्षक लगेगा, तो हम लोगों ने इसको बनाने पे विचार किया। तो फिर जब बौद्ध धर्म को पढ़े, देखे, जाने और उसका कॉन्सेप्ट, तो लगा बाप रे तो अद्भुत है। और आज के परिप्रेक्ष्य में तो इसकी ज़रूरत सबसे ज़्यादा है। पूरा विश्व, पूरा देश आज इससे जूझ रहा है। तो मुझे लगता है कि ये अच्छी चलेगी। और उसके बाद फिर हम लोगों ने इसमें थीम उम सारी चीज़ों को जोड़ करके वॉल राइटिंग, उनकी जो अमृत वाणी है उसको भी वॉल में लिखे हैं, ये सब चीज़ करके और हम लोगों ने इसको एक रूप दिया है।
काफ़ी अनोखा आपने पंडाल के साथ साथ जो वॉल लाइटिंग कराया है और मेरे सामने आपने धम पदम करके बौद्ध के जो अमृत वाणी है उसको आपने यहाँ पर रखा भी है, पढ़ भी रहे हैं, तो मुझे लगता है आपने खुद ही काफ़ी ज़्यादा इस पर स्टडी किया है। कितना दिन पहले पंडाल आपने शुरुआत किया बनाने का?
इस बार ये बहुत पहले से स्टार्ट हुई, अढ़ाई तीन साल, अढ़ाई तीन महीना के करीब।
अढ़ाई तीन महीना पहले लगा। बारिश तो काफ़ी इस बार व्यवधान डाला हो।
बारिश भी डिस्टर्ब किया।
सबसे ज़्यादा जो प्रतीक्षा लोगों को रहती है, उद्घाटन कब, आम लोगों के लिए खुल कब रहा है?
हम लोग दो तारीख को अभी निश्चित किए हैं कि दो तारीख को ही उद्घाटन, माल्या के दिन।
महालया के दिन कितने दिनों तक रहेगा? इसलिए कि इस बार दसवीं को लेकर काफ़ी असमंजस है कि
नहीं, हम लोग दसवीं को ही, दिन को ही विसर्जन कर देंगे।
बारह को,
हाँ हाँ, बारह को।
बारह के दिन विसर्जित हो जाएगा।
हम्म,
मतलब आपके पास दो तारीख से लेकर ग्यारह तारीख तक जो आने वाले लोग हैं उनके लिए ये खुलेगा। तो एक बात है कि आप दो तारीख से इसकी शुरुआत इसका हो जा रहा है। इस बार, पिछले बार जब मैंने देखा था उद्घाटन में जब हिस्सा लिया था, उसमें आपने झारखंडी अलग अलग कलाकारों को, लोक जो यहाँ की कलाएं हैं उसको आपने यहाँ पर प्रदर्शित करवाया था और मंगाया था। इस बार क्या कुछ खास है?
वही कॉन्सेप्ट रहेंगे। एक तो उनका जो है अशोक सम्राट के साथ जो उन्होंने बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार वही किए थे और उनके बच्चे लोग जा जा के पूरे दुनिया में घूमे। तो आपको एशिया मध्य में, मध्य एशिया में लगभग सारे जगह बौद्ध धर्म के ही अनुयायी हैं। तो वो सारी चीज़ों को एक प्रसंग आता अंगुलीमाल डाकू जो उंगली काट करके सबका माला पहनता था और भगवान बुद्ध लोग काफ़ी भयभीत थे। तो भगवान बुद्ध जब जा रहे थे, राजा ने मना भी किया, गए और उससे मुलाकात हुई और वो शिष्य बने, बाद में बहुत बड़े महर्षि बने। वो सब प्रसंग भी है जो कि अभी झांकी और ये सब सारी चीज़ें होगी।
झांकियाँ बनाई जाएगी
ये एक भारत माता है जहाँ पे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, आदिवासी सब बैठे रहेंगे, भारत माता बीच में रहेगी, वो एक झांकी रहेगी। फिर महिषासुर वध का जो एक झांकी होता है वो रहेगी। तो ये सब सारा इस बार भी जो होगा उदघाटन तो वो शानदार होगा।
मूर्ति को लेकर, इसलिए कि पिछले बार हमने देखा कई मूर्तियां आपने मंगाया था, तो वो भी मोहल्ले के दिन ही स्थापित हो जाएंगी मूर्तियाँ।
मूर्ति आ भी गई मेरी, मूर्ति विराजमान है यहाँ पे, अभी आप नहीं गए लगता, आप जाइए पहले अंदर एक बार देख लीजिए, उसके बाद आपको इस बार की भी मूर्ति लाजवाब बनी है माँ की।
हम्म हम्म अच्छा, अंदर नहीं गया मैं।
और हमको लगता है कि लोगों को काफ़ी पसंद आएगा।
उतना बाहर आकर्षक आपको देखने को होगा, उतना ही अंदर जब आप जाएंगे उतना ही आपको आकर्षक चीज़ें मिलेंगी, वो मूर्ति के रूप में या जैसे इन्होंने बोला झांकियाँ भी आपको दिखाई जाएगी। और एक संदेश जो देने का है, जैसे मैंने देख रहा हूँ कि जो बौद्ध धर्म की यहाँ पर ये किया जा रहा है, उसके जो अच्छी बात है जैसे अमृत वाणी, वो तमाम उसकी वॉल राइटिंग भी हो रही है, तो आप उसे भी पढ़ेंगे ज़रूर। और हो सकता है जो एक कोशिश है कि इस थीम के ज़रिए विश्व शांति का लास्ट डे कि जो लोग आएंगे उनसे क्या अपील होगा यहाँ पर, इसलिए कि भीड़ काफ़ी होती है, क्या कुछ आपके एक संरक्षक और संस्थापक के रूप में संदेश देना चाहेंगे कि जो लोग यहाँ पर देखने आए?
वीडियो से फिल्म बनाने लगते हैं या रुक रुक करके अपनी फोटोग्राफी करते हैं, वो सबसे ख़राब स्थिति हो जाती है हम लोगों की, क्योंकि वो जहाँ रुके तब तक पूरी भीड़ रुक गई। तो वो चलते रहें, अपना वीडियो बनाते रहें, वीडियो फोटोग्राफी करते रहें, तो कोई दिक्कत नहीं, रुके नहीं, क्योंकि भीड़ इतनी है और इतने छोटे जगह में। और ये हम लोगों ने प्रिकॉशन लिया है, बारह फीट की मेरी रास्ता है, हमको लगता है कोई भी मंदिर में जाइएगा तो इतनी बड़ी रास्ता नहीं मिलती है बारह फीट की, तो वो सब प्रिकॉशन लिया है। बारह फीट में लोग पूरा चलेंगे, चार लाइन हो पांच लाइन हो, आराम से चल सकते हैं लोग।
चलिए, बहुत अच्छा ये है।
तो
और जैसे सर ने कहा कि आप वीडियो फोटोग्राफी करिए, लेकिन वहाँ से करिए जहाँ से कि भीड़ जो है ना आपके चलते रास्ता बाधित ना हो और भीड़ ना लगे, कहीं सुरक्षित और ऐसे जगह से ताकि दूसरों को दिक्कत ना हो।
ना कहा दिया
तो क्या कुछ बहुत कुछ खास रहेगा, आपको डेट पता चल गया कब से आपकी शुरुआत हो रहा, कितना दिन तक आप कर सकते हैं, थीम हमने आपको बता दिया और फर्स्ट लुक भी आपको हमने दिखा दिया, अंदर से भी आपको हम दिखाने की कोशिश करेंगे। और अपने सहयोगी शेष राममूर्ति के साथ शशिभूषण, सोशल संवाद न्यूज़, झारखण्ड।
मामा जी ले जाइए।
धन्यवाद।